Hello everyone, my name is Saif Ahmed, your physics instructor, and welcome you all to my YouTube channel again. Uh, so बेटा लास्ट टाइम हम Mercury Barometer को डिस्कस कर रहे थे। Mercury Barometer होता क्या है जिसकी वजह से हम atmospheric pressure को मेजर करते हैं। और अगर आपने ये टॉपिक बेटा अच्छी तरह समझना है तो इसका डिटेल जो कॉन्सेप्ट है वो हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर लिया था। हम स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं बेटा? स्टार्ट हम कर रहे हैं Mercury Barometer से। मैंने आपको थोड़ी सी इसकी डिटेल बता दी कि इसकी वजह से हम क्या मेजर करते हैं, atmospheric pressure मेजर करते हैं। मैंने आपको तरीका क्या बताया था बेटा? आ, जो तरीका बताया था, जो मेथड बताया था वो ये था कि मैंने कहा था एक टब लीजिए, मरकरी से फिल करें उसको, क्लियर, और एक ट्यूब लें, जिस तरह ये ट्यूब्स आपके सामने बनी, इस ट्यूब को फुल यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट कर दें, किससे, सॉरी फिल कर दें, किससे, मरकरी से। अब थंब रख के इसका जो रास्ता है उसको ब्लॉक कीजिए और इसको इन्वर्ट कर दें, इन्वर्ट कर दें किसके अंदर, इस मरकरी के टब के अंदर। क्लियर हो गया? अब जैसे ही आप रिलीज करेंगे तो ये जो पहले सारा का सारा जो मरकरी बेटा यहाँ पे सब फिल हुआ हुआ था, ये सारा एरिया ऐसा ही है। अब ये जो मरकरी का जो लेवल है ये बेटा ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा और ड्रॉप होगा। और अगर आप ये एक्सपेरिमेंट सी लेवल पे, that's mean Karachi की साइड या सी लेवल में आप ये परफॉर्म कर रहे हो तो आप देखोगे कि ये जो हाइट एच है ये 76 सेंटीमीटर जब होती है तो बेटा, बेटा तब क्या होता है, ये मरकरी फॉल करना ट्यूब के अंदर स्टॉप कर देता है, स्टेशनरी हो जाता है। ऐसा क्या हुआ इस पॉइंट पे कि जहाँ पे मरकरी का जो फॉल है वो 76, 76 सेंटीमीटर पे आके स्टेशनरी हो गया। That's mean कि इस पॉइंट पे atmospheric pressure जो था वो अब इक्वल हो गया है इस ट्यूब के अंदर मरकरी के pressure की वजह से। क्लियर हो गया? दोबारा सुन लें, ये जो ट्यूब के अंदर pressure है किसका, मरकरी का, ये अब इक्वल हो गया है किसके, atmospheric pressure के। ओके हो गया, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये जो मरकरी है ना ये अब राइज कर पा रहा है ना ये फॉल कर पा रहा है। अगर आप वाटर यूज करोगे तो यही जो हाइट होगी ये बेटा कितनी हो जाएगी, 10 मीटर पे इस किस्म का बिहेवियर शो करेगा। सो बेटा मैंने आपको दो पॉइंट्स दिखा दिए, पॉइंट ए पॉइंट बी। अगर मरकरी यहाँ पे आके स्टेशनरी हो गया है 76 सेंटीमीटर, that's mean दोनों पॉइंट पे जो pressure है पीबी atmospheric pressure, ये पीए के बराबर। पीए पे कौन सा pressure है, मरकरी कॉलम का pressure जो कि लिक्विड राइज कर चुका है वेट की वजह से। क्लियर हो गया, मरकरी के वेट की वजह से। क्लियर। सो बेटा अब आपने दो फार्मूले पढ़ लिए, P is equal to PB, PB कौन सा pressure, पीबी कौन सा pressure है, atmospheric pressure है जो कि 1 एटीएम के बराबर है, जबकि जो pressure है मरकरी कॉलम का वो हम फाइंड आउट कर लेते हैं बेटा किस फार्मूले से, रो जी एच फार्मूले से।
क्लियर? सो बेटा डेंसिटी ऑफ मरकरी आपको याद अगेन नहीं करनी, ये one three five four five point eight four eight है, मल्टीप्लाई नाइन पॉइंट एट किया, मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स किया, तो बेटा हमने ये लास्ट लेक्चर में ये वैल्यू कैलकुलेट कर ली थी, one A T M is equal to one zero one three two five pascal at sea level. मैं मेंशन कर रहा हूँ बेटा ये किस लेवल पे है, एट सी लेवल पे। क्लियर? ये हमने परफॉर्म किया। क्या मतलब निकला <clears throat> कि 76 सेंटीमीटर पे उतना ही pressure होता है जितना atmospheric pressure होता है 76 सेंटीमीटर। क्या मतलब ये 10 मीटर वाटर का जो राइज है, ये 10 मीटर जो हाइट है वाटर की एक, एक, ये ट्यूब के अंदर, ये इक्वल है 1 ए टी एम pressure के, 101325 पास्कल के। क्या मतलब निकला इसका बेटा? वही मतलब है जो मैंने आपको एक स्लाइड में, अगर आपको याद होगा दूसरे लेक्चर में मैंने आपको ये स्लाइड करवाई थी जिसमें मैंने आपको, आपको कहा था यहाँ पे बेटा एक क्वेश्चन रहने दीजिए कि 0 से 10 मीटर तक अगर ये pressure एटमॉस्फेयर 100 pressure था तो हम 10 मीटर डेप्थ में आए हैं, उसके बावजूद भी pressure कितना है अभी तक 100 किलो पास्कल है। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, शायद मैंने कुछ गलत बोल दिया हो, दोबारा सुन लें बेटा कि जो pressure है किस पे, एट सी लेवल पे, वो कितना है 100 किलो पास्कल। और बेटा 10 मीटर आप डेप्थ में आए हो, अभी भी कितना है 100 किलो पास्कल है। क्लियर? क्या मतलब निकला? मतलब ये निकला कि 10 मीटर डेप्थ पे अगर आप एक ओशन में हो, वाटर है आपके पास, और उस वाटर के 10 मीटर डेप्थ के अंदर जो pressure है वो ही pressure आपका atmospheric pressure के बराबर होगा। क्लियर हो गया? दोबारा सुन ले बेटा कि आप पानी के टेन मीटर, 10 मीटर डेप्थ के अंदर जाइए तो आपको जितना pressure फील होगा या जितना pressure आपकी बॉडी पे अप्लाई हो रहा है वो वही pressure है, वो उस pressure की वैल्यू इक्वल है atmospheric pressure के बराबर है। क्लियर हो गया? ठीक हो गया। लेकिन अगर मैं कोई एक, एक ओशन बनाता हूं किसका, एक मरकरी से मैं भर देता हूं, क्लियर हो गया? सो atmospheric pressure 1 ATM बाहर किसके बराबर होगा, 76 centimetre depth of mercury. Clear हो गया? जैसे यहाँ पे 10 मीटर अंदर आए हो तो pressure आपको सेम मिला atmospheric pressure के, इसी तरह मरकरी, एक मरकरी का एक इमेजिन कर लो सी है, उसके 76 सेंटीमीटर अंदर आओगे तो आपको वही pressure मिलेगा जो atmospheric pressure होगा बाहर। क्लियर स्टूडेंट्स? ये, ये लास्ट जो रेड लाइंस लिखी हैं इसका ये मतलब है, if you go to the 76 centimetre deep in the, into the mercury tank, pressure will be same as 1 atm. Normal atmospheric pressure is 76 centimeter of mercury and about 10 meter of depth. तो ये मैंने आपको सारी बात समझा दी है। क्लियर स्टूडेंट्स? अब बेटा हम लास्ट बात करते हैं Concepts about mercury barometer. ये कुछ रिजल्ट्स हैं, इनको आपने याद रखना है कि pressure doesn't depend on the shape of column of barometer, level will remain the same. यहाँ देखिए बेटा, ये ये आपके सामने मैंने स्लाइड एक शो की है जिसमें आप देख रहे हो कि इसमें डिफरेंट तरह की क्या है बेटा, डिफरेंट तरह की आपको स्लाइड्स नज़र आ रहे, डिफरेंट तरह की ट्यूब्स नज़र आ रही हैं, ठीक है। सो आप देख रहे हो कि ट्यूब का लेवल, आप होपफुली इस पर गौर कर रहे होगे, ये जो ट्यूब का लेवल है ये यहाँ पे बिल्कुल वर्टिकल है, क्लियर। यहाँ पे बेटा क्या है, थोड़ा सा तिरछा कर दिया, यहाँ पे और क्या कर दिया है, बेंड कर दिया है, क्लियर हो गया। सो मरकरी का जो लेवल है बेटा वो यहाँ पे होगा, ये 76 सेंटीमीटर हाइट है, क्लियर हो गया। सो अगर आप अब किसी ट्यूब को 76 सेंटीमीटर से नीचे ले आओगे तो वो कंप्लीटली फिल हो जाएगी। क्यों ऐसा क्यों है? क्यों? क्योंकि अंदर का जो pressure है, क्लियर हो गया, वो अभी कम होगा as compare to atmospheric pressure. तो जैसे ही इसको वर्टिकल करके 76 सेंटीमीटर पे लेके आओगे, अब ये अपनी लिक्विड जो है वो अपने हाइट को क्या कर लेगा, मेंटेन कर लेगा। क्लियर हो गया बेटा, ठीक हो गया। सो वर्टिकल पोजीशन की हम बात करते हैं। दोबारा देख लें, ये जो 76 सेंटीमीटर है ये वाटर की सरफेस से लेकर, मतलब यहाँ से बैरोमीटर के इस पॉइंट से लेकर यहाँ तक ये हाइट होती है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, if we add or remove mercury from tray, same mercury level will rise or decrease respectively by remaining mercury level difference 76 centimeter। क्या मतलब निकला बेटा इसका? मतलब ये निकला बेटा कि आपने एक इस तरह का एक टब बनाया है, क्लियर, और इसका जो मरकरी लेवल है वो यहाँ पे है, ओके। मैंने क्या किया कि इसके अंदर यहाँ पे एक मरकरी की ट्यूब मैंने क्या करके इस तरह करके रख दी, ओके। थोड़ी सी अजीबोगरीब सी हो गई है, लेकिन I hope so कि आपको समझ आ जाएगी। इसको वर्टिकल प्रॉपर बना लीजिएगा, चलें आप सही बन गए, ठीक है, ओके। यहाँ देखिएगा बेटा, अब ध्यान से ज़रा आप लोगों ने सुनना है। अभी ये हाइट कितनी है बताओ बेटा, शाबाश, ये हाइट है 76 सेंटीमीटर। क्या यूज़ कर रहा हूँ? मरकरी यूज़ कर रहा हूँ, ओके। ये हाइट यहाँ से कहाँ से है, इस वाटर की सरफेस से कहाँ तक है बेटा, यहाँ तक हाइट है। क्लियर हो गया, ओके। मैंने क्या किया, मैंने बेटा ये किया कि और मरकरी इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया, ओके। इस मरकरी को और मरकरी एडिशनल हमने जो मरकरी ऐड किया, इसकी वजह से क्या होगा कि अब जो न्यू वाटर का सरफेस होगा वो कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा, एग्री। तो अब तो 76 सेंटीमीटर नहीं होना चाहिए था ना, लेकिन क्या होगा कि यहाँ पे जो लेवल है किस चीज़ का, मरकरी का, अब वो ट्यूब के अंदर राइज कर जाएगा, यहाँ से अब वो यहाँ चला जाएगा, कुछ इतना ऊपर जाएगा कि दोबारा दोबारा बेटा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये हाइट होगी ये 76 सेंटीमीटर ही मेंटेन रहेगी। क्लियर हो गया। इमेजिन करो कि हमने क्या किया, हमने ये किया कि अब जो यहाँ से थोड़ा सा हमने जो मरकरी लिक्विड है ना, ये हमने बाहर निकाल दिया, ओके।
दोबारा बेटा ध्यान से सुनिएगा, अगेन कंसंट्रेशन आपने लूज नहीं करनी। ओके, दोबारा देखें, यहाँ से मरकरी मैंने थोड़ा सा बाहर निकाल दिया। अब क्या हुआ कि अब जो मरकरी का लेवल है वो यहाँ पे आ गया। क्लियर हो गया? तो अब अगर मैं मेज़र करूँ यहाँ से यहाँ तक मेज़र करूँ तो ये हो सकता है बेटा 76 सेंटीमीटर से ज़्यादा बन रहा हो। क्लियर हो गया? तो लिक्विड क्या करेगा, मरकरी that's mean क्या करेगा कि मरकरी अपने लेवल को और नीचे ले आएगा, इतना नीचे लेके आएगा कि अगर आप ये वाला एरिया, ये वाला वाटर की सरफेस से यहाँ से आप यहाँ तक अगर ये डिस्टेंस मेज़र करोगे, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, ज़्यादा कम, बहुत कम लग रहा है, यहाँ तक अगर आप मेज़र करोगे बेटा तो ये अगेन कितना होगा, 76 सेंटीमीटर ये रहेगा। तो क्या पता चला? पता ये चला कि अगर आप मरकरी को बेटा ऐड करो या रिमूव करो उस ट्रे से, आपके पास जो मरकरी का लेवल है ट्यूब के अंदर वो वैसे ही कभी हाई हो जाएगा, मतलब कभी इंक्रीज हो जाएगा, कभी डिक्रीज हो जाएगा, 76 सेंटीमीटर को प्रॉपर मेंटेन करेगा। क्लियर हो गया? If we choose another liquid of the low density instead of the mercury, it height will increase as density is inversely proportional to height in column. So again बात वही कि अगर आप फार्मूला पहले हम मैं लिख देता हूँ ताकि आपको फ़ौरन समझ में आ जाए। P is equal to rho G H. अगर मैं बाकी चीज़ों को कांस्टेंट करूँ बेटा तो यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि density is inversely proportional to height. That's mean अगर आप वाटर यूज़ करोगे जिसकी डेंसिटी बेटा मरकरी से कम है तो होगा क्या कि वो जो हाइट है वो 76 सेंटीमीटर नहीं रहेगी वाटर के लिए, वो कुछ और हाइट राइज कर जाएगी, तब जाके अंदर का pressure बाहर के pressure के बराबर होगा। और मैंने अभी आपको समझाया कि अगर आप वाटर यूज़ करोगे ना तो 10 मीटर हाइट पे जाके आपको pressure मेंटेन होगा। Clear? Greater the external pressure, तो अगर आप यही एक्सपेरिमेंट कर रहे हो बेटा सी लेवल पे आगे और सी लेवल से भी काफ़ी नीचे चले जाते हो तो हो सकता है 76 सेंटीमीटर से भी ऊपर आ जाए। किसकी हाइट? मरकरी की हाइट। लेकिन अगर यही एक्सपेरिमेंट आप जाके मरी या कागान नारान की हाइट्स पे जाके आप ये प्रैक्टिकल परफॉर्म करोगे तो हो सकता है वहाँ पे 76 सेंटीमीटर से नीचे let's suppose 60 पे आ जाए, 65 पे आ जाए, 70 पे आ जाए, अपनी हाइट को वो ड्रॉप कर देगा। तो बाहर जितना एक्सटर्नल pressure, बाहर जितना atmospheric pressure, बेटा अंदर भी उसके मुताबिक लिक्विड राइज और फॉल करेगा। So if we introduce the air in the vacuum region, the mercury और the liquid will rise, will decrease as the internal pressure increasing. Okay, so पढ़ लीजिएगा बेटा लाइन, इसमें कह क्या रहा है, कह ये रहा है कि अगर आप यहाँ से एक छोटा सा होल करके, ये होल, अ, खुद ही हो गया, ओके, <laughs> यहाँ से बेटा हम क्या करते हैं, एयर को इन करते हैं, तो होगा क्या कि एयर इधर आएगी, atmospheric pressure जनरेट होगा, ये नीचे डाउनवर्ड करेगा तो लिक्विड खुद ब खुद गिर के दोबारा उस, उस टब में आ जाएगा। क्लियर स्टूडेंट? सो बेटा I hope so कि आपको समझ आया होगा। अगेन बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट पे समझ नहीं आती, कुछ चीज़ें बोर, बोरिंग कर रही होती हैं। तो आपने करना क्या है कि इस लेक्चर को आपने बार बार सुनना है, जो चीज़ें आपको नहीं समझ आई मुझे बताइएगा, हम दोबारा आसान करके इसको समझ लेंगे। सो स्टार्ट बेटा हमने कहाँ से किया था, इस pressure की इन स्लाइड से किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक क्रिकेट की जो बॉल है वो स्विंग किस तरह होती है। तो आपको ये जानना ज़रूरी नहीं है, ये कैम्ब्रिज में हमारे कोर्स वर्क का हिस्सा नहीं है, शायद ए लेवल में जाके बड़ी क्लासेस में आके जाके समझ लें। बस सिर्फ आपके इंटरेस्ट के लिए आपको बना रहा बता रहा हूँ कि आपने सुना होगा वो कहते हैं कि हम क्रिकेट की बॉल को एक साइड को रफ रहने देते हैं, एक साइड को बार बार रगड़ रगड़ के शाइन करते हैं बेटा, ऐसे ही है ना। तो इमेजिन इस तरह इस तरह समझ लो इस बात को कि जो जो साइड रफ होती है और जो साइड शाइन करती है, इन दोनों की साइड पे pressure डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। क्लियर हो गया? अब क्यों क्रिएट होता है वो एक लंबी चौड़ी फिर एक बात चल पड़ेगी, लेकिन हम एक साइड को रफ करते हैं, एक साइड को शाइन करते हैं, एक साइड को रफ होने देते हैं, एक साइड को वो आपने देखा होगा वो क्रिकेटर्स वगैरह शाइन कर रहे होते हैं प्रॉपर। और आपने शाहिद अफरीदी का भी केस देखा हो जिसने वो पूरी बॉल को टीथ में चबा के एक साइड को रफ करने की कोशिश की थी। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के स्मिथ और रेनशा पे भी ये प्रॉब्लम हुआ था कि वो टेप से आ, वो एक सरफेस को क्या कर कर रहे थे, रफ बना रहे थे बॉल की एक साइड को। तो बेटा होता क्या है कि एक साइड पे हाई pressure क्रिएट होता है, एक साइड पे लो pressure. तो जो एयर का जो जो pressure अप्लाई होता है वो एक साइड पे अप्लाई होता है, जिसकी बॉल जिसकी वजह से जो बॉल जो है ये स्विंग होती है। मैंने आपको इस स्टेडियम के बारे में बताया था। इस स्टेडियम का जो एल्टीट्यूड है ये बेटा है 1400 मीटर हाइट पे है अप्रॉक्सीमेटली, ये सी लेवल, ये धर्मशाला का एक स्टेडियम है। सो, यहाँ पे चूँकि atmospheric pressure भी कम होगा, जिसकी वजह से जो बॉल है इसको कम एयर रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा और ये ज़्यादा स्पीड से ट्रैवल करेगी। <clears throat> इसी तरह ये विंड ब्लोज करते हैं बेटा हाई से लो की तरफ, तो इन, इसको इंशाल्लाह हम किसी और चैप्टर में डिस्कस करेंगे कि जब भी एक साइड पे हाई pressure क्रिएट होता है, एक साइड पे लो क्रिएट होता है, तो हमेशा जो हवा होती है वो हाई pressure से लो pressure की तरफ मूव करती है। होता क्या है, वार्म एयर ऊपर राइज करती है, उसकी जगह लेने के लिए कोल्ड जो है एयर है वो आ, उसकी तरफ मूव करती है। ये बेटा हम जो राइट साइड पे है ये बेसिकली एक वो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक ये एक बड़ी सी ट्यूब लगी हुई है, ये नज़र आ रही हो, ये ट्यूब कहीं जा रही है। ये ट्यूब क्या क्रिएट कर रही है, ये ट्यूब इस सिलेंड्रिकल स्टील वॉल सिलेंडर के अंदर क्या क्रिएट कर रही है बेटा, सॉरी डब्ल्यू एम, ओके, क्या क्रिएट कर रही है, वैक्यूम क्रिएट कर रही है। ये वैक्यूम अंदर वैक्यूम हो गया तो बाहर क्या है, बाहर तो atmospheric pressure है बेटा, हर जगह से इसको क्या कर रहा है, कंप्रेस कर रहा है, तो atmospheric pressure बहुत ज़्यादा होता है। जब अंदर pressure नहीं रहा तो that's mean कि वो चीज़ क्या कर जाएगी, कंप्रेस कर जाएगी। हमने खैर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था। प्रेशर कुकर सेम, अगर आपको याद होगा कि प्रेशर कुकर के ऊपर एक छोटी सी वॉल्व होती है, वो ओपन होती है, जिससे वो सीटी की आवाज़ें भी आती रहती हैं प्रेशर कुकर। अगर वो किसी तरह क्लोज हो जाए और अंदर स्टीम बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाए तो अंदर का pressure बाहर के pressure से इंक्रीज़ हो जाता है और वो जो चीज़ प्रेशर कुकर है वो ब्लास्ट कर जाएगा। इसी तरह बेटा आप यहाँ पे देख रहे हो ये ये कोल्ड वाटर इस इस कंटेनर के ऊपर डाला जा रहा है। अगेन वही बात, इसको गर्म किया गया है नीचे से बेटा, हीट किया गया अंदर, आ, जो जो बेसिकली जो एयर थी वो हाई pressure हो गई अंदर, बाहर ऑब्वियसली फ़िलहाल लो pressure है। लेकिन जैसे ही हम इसके ऊपर ठंडा पानी डालते हैं, अंदर की जो स्टीम है वो कंडेंस होना स्टार्ट होती है। कंडेंस होती है तो अंदर pressure अचानक डिक्रीज़ हो जाता है, और जब डिक्रीज़ होता है और बाहर atmospheric pressure ज़्यादा है तो वो चीज़ कोलैप्स कर जाएगी। इसी तरह ये मैंने आपको केस बताए थे कि जब भी हम ये स्कीज़ यूज़ करते हैं स्नो में स्किडिंग के लिए, तो बेसिकली हम एरिया एरिया को क्या कर रहे हैं, एरिया कॉन्टैक्ट एरिया को, स्नो के ऊपर जो कॉन्टैक्ट एरिया उसको हम क्या कर रहे हैं, आ, कम कर रहे हैं, जिसकी वजह से, सॉरी कॉन्टैक्ट एरिया हम ज़्यादा कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो pressure है वो आ, कम अप्लाई होता है। क्लियर हो गया? आ, इसी तरह ये भी सेम केस यही था, ये तो हमने काफ़ी डिटेल से स्टडी की कि यहाँ पे pressure की वैल्यू ज़्यादा है, यहाँ पे pressure की वैल्यू कम है, यहाँ पे pressure की वैल्यू और कम है। इसी तरह बेटा जब इस कैप को यहाँ से रिमूव करते हैं तो atmospheric pressure इसके इस इस होल के ऊपर, इस सॉरी इस कैप के हटने की वजह से लिक्विड के ऊपर अप्लाई करता है, और यहाँ से देखिए ये बेटा, ये देखें ये वाटर साइडों से गिरना शुरू हो जाता है, जो साइडों से पिन से होल किया होगा। ये घर में ट्राई कीजिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो जैसे ही आप ये कैप रिमूव करते हो पानी गिरता है, दोबारा देख लें, क्लियर, ये देखें ये पानी गिर रहा है, और जैसे ही आप उसको दोबारा क्लोज करते हो पानी गिरना बंद हो जाता है, क्योंकि जो एटमॉस्फेरिक होता है वो अप्लाई उस पर अप्लाई नहीं हो रहा होता और होल्स के ऊपर आउटसाइड से pressure लग रहा होता है, तो जो वाटर जो पानी है वो अंदर रह जाता है। सेम बेटा यही केस है जिसमें हमने एरिया को क्या करते हैं, कॉन्टैक्ट एरिया या जो ब्लेड्स होते हैं उनके एजेस होते हैं उनको इतना कम कर देते हैं कि वहाँ पे जो pressure होता है वो ज़्यादा होता है, और जो ऐसे एरियाज़ जहाँ पे जिनका एरिया ज़्यादा होता है, क्रॉस सेक्शन एरिया या कॉन्टैक्ट एरिया, तो वो ऑब्वियसली वहाँ पे pressure कम जनरेट होगा। सो बेटा I hope so कि आपको समझ आया होगा। इसको बार बार देखिएगा, वीडियो को पॉज करके देखिएगा जब तक आपको समझना है, इसको आपने बार बार अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी है। इंशाल्लाह नेक्स्ट Lecture में मैं आपको कुछ पी टू के वर्कशीट्स करवा दूंगा जिसमें आप थोड़ा सा आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि पेपर में किस तरह क्वेश्चन आते हैं। फिर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे उस क्वेश्चन का वेरिएंट लेके इनबॉक्स कर दें, इंशाल्लाह इंस्टा पे कर दें या यहीं कमेंट बॉक्स पे कर दीजिएगा, तो मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा ताकि आपके लिए वो हेल्पफुल रहे। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट Lecture में मिलते हैं बेटा, हम टॉपिकल्स की तरफ जाते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।